हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं company law और company law के अंदर लास्ट लेक्चर के अंदर हमने किया था appointment of directors by share holders. ठीक है, आज के लेक्चर के अंदर हम करेंगे appointment of director by board. जो बोर्ड होता है वो तीन तरीके के डायरेक्टर्स को अपॉइंट कर सकता है। ठीक है, इसके अंदर सबसे फर्स्ट आता है एडिशनल director, सेकंड नंबर आता है इसके अंदर फिर आपका अल्टरनेट director. ठीक है, तो additional director, alternate director, nominee director and casual vacancy. तो चार तरीके के डायरेक्टर्स को अपॉइंट कर सकता है बोर्ड। बोर्ड मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, director का बोर्ड, ना कि शेयर होल्डर का बोर्ड, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। ठीक है, तो बोर्ड ऑफ director जो है चार तरीके के डायरेक्टर्स को अपॉइंट कर सकते हैं। इसमें से आज हम करने वाले हैं additional director, alternate director and casual vacancy को। नॉमिनी director को हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहां पे हम इसको हटाते हैं और हम निकाल देते हैं। यहां पर ये है तीन तरीके के director. एक होता है एडिशनल director. एडिशनल director समझ गए, नाम से ही पता चल रहा है, एडिशनल मतलब अतिरिक्त। इसके ऊपर सेक्शन नंबर 161 और सब सेक्शन 1 लगता है। ओके, अतिरिक्त director कब अपॉइंट किया जाता है? तब जब बोर्ड को यह लगता है, बोर्ड BOD यानी कि board of directors, board of directors, इनको यह लगता है feel that that is necessary to appoint an additional director. जब एडिशनल director को अपॉइंट करना बहुत जरूरी हो जाता। अच्छा, क्यों नेसेसरी होगा? क्योंकि when the scope of business expand, भाई बिजनेस का जो स्कोप है वो बढ़ रहा है, बिजनेस बढ़ रहा है, जिस वजह से एक एडिशनल director की जरूरत है, काम बहुत ज्यादा है, बर्डन ज्यादा है, तो BOD board of directors मिलकर के एडिशनल director को अपॉइंट कर सकती है। अब एडिशनल director को अपॉइंट करने के लिए क्या इनको चीजें फॉलो करनी होगी वो हमें अभी पढ़ेंगे, पहले समझते हैं ये होते क्या है। नेक्स्ट आता है अल्टरनेट director. देखो अल्टरनेट, किसी और का अल्टरनेट। अब किसका अल्टरनेट हो सकता है? सेक्शन नंबर 161 के सब सेक्शन 2 में दे रखा है, if original director goes out of India for more than 3 months, अगर कोई original director out of India चला गया है और 3 महीने या उससे ज्यादा का टाइम हो गया है, अभी वापस नहीं आया है, तो उसकी जगह अल्टरनेट director अपॉइंट कर सकता है। कौन? Board of director BOD। Okay, नेक्स्ट आता है फाइलिंग ऑफ कैजुअल वैकेंसी। अचानक कोई वैकेंसी आ गई, सेक्शन नंबर 161 सब सेक्शन 4 के अंदर दे रखा है कि अगर कैजुअल वैकेंसी हो जाए, आकस्मिक रूप से पद खाली हो जाए, कैसे हो सकता है? डेथ की वजह से हो सकता है, किसी director की डेथ हो गई, एकदम से किसी ने रिजाइन कर दिया, कोई director डिस्क्वालीफाइड हो जाए, आगे director की क्वालिफिकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन पढ़ाऊंगा मैं, तो अगर कोई director डिस्क्वालीफाइड हो जाए या कोई वैकेशन पे चला जाए, तब वैकेंट हो जाए उस director का पद, तब कैजुअल वैकेंसी जब हो जाती है, एकदम से अचानक पद खाली हो जाता है, तो बीओडी बोर्ड ऑफ director मिलकर के कैजुअल वैकेंसी को भर सकता है। ओके, अब समझते हैं थोड़ा सा हम बीओडी के बारे में, बोर्ड ऑफ director के बारे में समझिए। देखिए यहां पर appointment of directors by BOD, BOD मतलब बोर्ड ऑफ director जो है वो कैसे अपॉइंट करता है, ठीक है। तो बोर्ड ऑफ director जो अपॉइंट करता है डायरेक्टर्स को, उस पर लगता है सेक्शन नंबर 161। इसके अंदर 161 के अंदर जो सब सेक्शन है वो 1 है, वो है आपके एडिशनल director का, 2 है अल्टरनेट director का, थर्ड नंबर नॉमिनी है लेकिन वो नहीं करा रहा हूं, फोर्थ नंबर कैजुअल वैकेंसी है वो करवा रहा हूं, ठीक है। तो जब भी कोई भी director को अपॉइंट करता है बीओडी बोर्ड ऑफ director, तो उनको बोर्ड रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है। देखो दो तरह की मीटिंग्स होती है, एक मीटिंग होती है <coughs> एजीएम के अंदर, एनुअल जनरल मीटिंग, ठीक है। एनुअल जनरल मीटिंग जो होती है ना, ये किसमें कौन करता है, इसमें कौन मेंबर आते हैं, इसमें आते हैं सारे शेयर होल्डर्स, और इसमें आकर के बहुत सारे डिसीजंस लेते हैं जिसमें वो रिजोल्यूशन पास करते हैं, जिसको ओआर या एसआर बोला जाता है, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन स्पेशल रेजोल्यूशन। लेकिन हम यहां पर इसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम जो यहां पर मीटिंग की बात कर रहे हैं ये मीटिंग है डायरेक्टर्स की, डायरेक्टर्स की मीटिंग है, इसलिए इसको बोला जाता है बीएम, है ना। बीएम मतलब डायरेक्ट बोर्ड जो है उसकी मीटिंग, ठीक है। और ये जो डायरेक्टर्स होते हैं इनका जो बोर्ड होता है उसको बोलते हैं बीओडी। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो एक मीटिंग करती हैं बीएम के अंदर, यानी कि बोर्ड मीटिंग जो होती है, बीएम मतलब बोर्ड मीटिंग, डायरेक्टर्स की मीटिंग, और इसके अंदर भी वे क्या करते हैं, बहुत सारे रेजोल्यूशन पास करते हैं। तो ये जो रेजोल्यूशन पास करते हैं इसको बोलते हैं बीआर, बोर्ड रेजोल्यूशन। जैसे इसको ordinary resolution, SR, special resolution, ये कौन पास करते हैं, एजीएम के अंदर शेयर होल्डर मीटिंग करके, एनुअल जनरल मीटिंग होती है साल में एक बार। ये बीआर है, बीएम में पास होता है, यानी कि बोर्ड मीटिंग के अंदर जो रेजोल्यूशन पास होता है उसको बीआर बोलते हैं, बोर्ड रेजोल्यूशन। तो बोर्ड रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा अगर बीओडी को किसी director को अपॉइंट करना है। अब ये रेजोल्यूशन दो तरह के होते हैं, एक होता है बीआर इन बीएम, यानी कि बोर्ड रेजोल्यूशन पास करना किसमें, बोर्ड मीटिंग के अंदर, अब वो कैसे हो सकता है? वो फिजिकली हो सकता है, बोर्ड के मेंबर इकट्ठे हो, एक रूम के अंदर बैठे, या फिर टेक्नोलॉजी के थ्रू की भी हो सकता है, यानी कि ऑनलाइन भी हो सकता है, ठीक है। <coughs> और एक होता है बीआर बाय सर्कुलेशन, इसमें कोई डिस्कशन नहीं होता, एक सर्कुलेशन पास कर दिया जाता है और उसमें जवाब मंगा लिए जाते हैं लिखित के अंदर, लेकिन डिस्कशन नहीं होता, इसमें डिस्कशन होता है। ओके, तो जो बोर्ड रेजोल्यूशन होते हैं वो दो तरीके से पास करवाए जा सकते हैं। I hope आपको इन दोनों में फर्क समझ में आ गया होगा, शेयर होल्डर मीटिंग के अंदर और डायरेक्टर्स की मीटिंग के अंदर। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट आगे, आप चाहे तो इसको लिख सकते थे। अब आता है यहां पर appointment of director by BOD, board of director. तीन तरीके के डायरेक्टर्स को अपॉइंट किया जा सकता है। फर्स्ट आता है एडिशनल director. एडिशनल director को अपॉइंट करना है तो बोर्ड ऑफ director को क्या क्या करना पड़ेगा? एक तो उनको बोर्ड रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। कहां पर पास करना पड़ेगा? बोथ। बोथ मतलब आप बोर्ड मीटिंग बुला के कर सकते हैं, बीआर इन बीएम, और आप बाय सर्कुलेशन भी कर सकते हैं। ओके, सेकंड, जो ये director अपॉइंट होगा, कौन सा एडिशनल वाला director, इसका टेन्योर क्या रहेगा, ये कब तक ऑफिस संभालेगा, इसका काम करने का पीरियड कितना रहेगा। Hold office till ensuing AGM, जब तक नेक्स्ट एनुअल जनरल मीटिंग नहीं हो जाती तब तक ये काम करेगा। जैसे एनुअल जनरल मीटिंग होगी तो उसमें शेयर होल्डर फिर डिसाइड करेंगे। ओके, तो एनुअल जनरल मीटिंग जब तक नहीं हो जाती तब तक एडिशनल director काम करेगा। इसको अपॉइंट कैसे कर सकते हैं, बोर्ड को पावर कौन देता है? तो बोर्ड को जो पावर देता है, बीओडी को पावर देता है, वो देता है एओए। एओए मतलब आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। जब आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में लिखा हुआ हो कि कोई भी बोर्ड जो है, बोर्ड ऑफ director बीओडी जो है वो एडिशनल director को अपॉइंट कर सकता है, तभी बोर्ड अपॉइंट कर सकता है, अदरवाइज नहीं कर सकता। ओके, नेक्स्ट आता है अल्टरनेट director. अल्टरनेट director जो है उसको अपॉइंट कैसे किया जाता है? बीआर इन बीएम, यानी कि बोर्ड रेजोल्यूशन पास कर दो आप बोर्ड मीटिंग के अंदर या सर्कुलेशन के अंदर, तो दोनों तरीकों से, ठीक है। टेन्योर क्या होता है? Hold office till the original director return to India. Alternate director original director की जगह अपॉइंट किया जाता है, तो जब तक ओरिजिनल director नहीं आएगा तब तक अल्टरनेट director रहेगा, उसके आने के बाद इसका टेन्योर खत्म हो जाएगा। बोर्ड को कौन पावर देता है अल्टरनेट director अपॉइंट करने की? तो बोर्ड को ये पावर मिलती है एक तो एओए से, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन से। अगर एओए में नहीं लिखा हुआ है तो ओआर यानी कि एजीएम के अंदर शेयर होल्डर अगर ओआर पास कर देते हैं कि बोर्ड को ये पावर देते हैं कि वो अल्टरनेट director अपॉइंट कर सकता है, तो बोर्ड कर पाएगा। ओके जी।
नेक्स्ट आता है कैजुअल वैकेंसी। जो कैजुअल वैकेंसी हो जाती है उसको भरने के लिए बोर्ड को BR इन BM करनी पड़ेगी, सर्कुलेशन से काम नहीं चलेगा, बोर्ड मीटिंग बुलानी पड़ेगी, डिस्कशन करना पड़ेगा, फिर BR पास होगा, बोर्ड रेजोल्यूशन पास होगा। तो BR in BM। Okay, tenure क्या रहता है? Hold office till vacating director would have held office. मतलब ये हुआ अचानक कैजुअल वैकेंसी हो गई है ना, अचानक किसी director की डेथ हो गई, अब उसकी जगह किसी दूसरे को अपॉइंट कर दिया है, तो वो उसका ऑफिस पीरियड क्या होगा? जिस व्यक्ति की डेथ हुई है, जिस director की डेथ हुई है, उसका टेन्योर कितना था, तो उसके बराबर इसका टेन्योर होगा। ओके, जो उसका बचा हुआ टाइम था। नेक्स्ट, पावर कौन देता है? एक्ट देता है। एक्ट मतलब कंपनीज एक्ट 2013, कंपनी अधिनियम 2013 इसको पावर देता है किसको? बोर्ड को, बीओडी को, कि वो कैजुअल वैकेंसी को फिल कर सकता है। ओके, तो इसी के साथ appointment of directors by BOD हमने कर लिया, लेकिन एक रह गया है नॉमिनी director, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। इसके अलावा और भी कोई अपॉइंटमेंट रहा हुआ उसको भी करके अपॉइंटमेंट वाला चैप्टर जो है हम क्लोज कर देंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ओके, तो I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर और कुछ पूछना हो तो कमेंट कर सकते हैं, और अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय।